उत्पत्ति अध्याय तैतालिस और अकाल देश में और भी भैंकर होता गया। जब वहां अन्न जो वे मिस्र से ले आये थे समापत हो गया। तब उनके पिता ने उनसे कहा फिर जाकर हमारे लिए थोड़ी सी भोजनवस्तु मोल ले आओ। तब यहुदा ने उससे कहा उस पुरुष ने हमको चीतावने दे कर कहा कि यदि तुम्हारा भाई तुम्हारे संग न आए तो तुम मेरे संमुख न आने पाओगे। इसलिए यदि तु हमारे भाई को हमारे संग भेजे तब तो हम जाकर तेरे लिए भोजनवस्तु मोल ले आएंगे। परन्तु यदि तु उसको न भेजे तो हम न जाएंगे। क्योंकि उस पुरुष ने हमसे कहा कि यदि तुम्हारा भाई तुम्हारे संग न हो तो तुम मेरे संमुख न आने पाऊगे तब इसरायल ने कहा तुमने उस पुरुष को यह बता कर कि हमारा एक और भाई है क्यो मुझसे बुरा बरताव किया उन्होंने कहा जब उस पुरुष ने हमारी और हमारे कुटुम्बियों की दशा को इस रिती से पूछा कि क्या तुम्हारा प उससे वर्नन किया फिर हम क्या जानते थे कि वह कहेगा कि अपने भाई को यहां ले आओ फिर यहुदा ने अपने पिता इसरायल से कहा उस लड़के को मेरे संग भेज दे कि हम चले जाए इससे हम और तु हमारे बाल बच्चे मरने न पाएगे बरन जवीत रहेंगे मैं उस हाथ से तु उसको फेर लेना यदि मैं इसको तेरे पास पहुँचा कर सामने न खड़ा कर दू तब तु मैं सदा के लिए तेरा अपरादी ठैरूँगा यदि हम लोग विलम बन न करते तो अब तक दूसरी बार लवटाते तब उनके पिता इसरायल ने उनसे कहा यदि सच मुच ऐसी ही बात है तो यह करो इस देश की उत्तम-उत्तम वस्तुमे से कुछ-कुछ अपने बोरे में उस पूरिश के लिए भेट ले जाओ जैसे थोड़ा सा बलसान और थोड़ा सा मधु और कुछ सुगंदद्रव्य और गंधरस, पिस्ते और बादाम फिर अपने अपने साथ दूना रुपया ले जाओ और जो रुपया तुम्हारे बोरों के मुह पर रखकर फेर दिया गया था उसको भी लेते जाओ कदाचित यह भूल से हुआ हो और अपने भाई को भी संग लेकर उस पुरुष के पास जाओ और सरोशक्तिमान परमिश्वर उस पुरुष को तुम पर दयालू करेगा जिससे कि वह तुम्हारे दूसरे भाई को और बिन्यामिन को भी आने दे और यदि मैं निर्वन्ष हुआ तो होने दो तब उन मनुष्वों ने वह भेट और दुना रुपया और बन्यामिन को भी संग लिया और चल दिये और मिश्व में पहुँचकर युसुप के सामने खड़े हुए उनके साथ बिन्यामिन को देखकर युसुप ने अपने घर के अधिकारी से कहा उन मनुष्वों को घर में पहुचा दो और पशुमार के भोजन तयार करो क्योंकि वे लोग दो पहर को मेरे संग भोजन तब वह अधिकारी पुरुष युसुप के कहने के अनुसार उन पुरुष्वों को युसुप के घर ले गया जब वे युसुप के घर को पहुचाए गए तब वे आपस में डर कर कहने लगे कि जो रुपया पहली बार हमारे बोरों में फेर दिया गया था उसी के कारण हम भीतर पहुँच गए है जिससे कि वह पुरुश हम पर तूट पड़े और हमें वश्मे करके अपने दास बनाए और हमारे गद्धो को भी छीन ले तब वे युसुप के घर के अधिकारी के निकट जाकर घर के द्वार पर इस प्रकार कहने लगे कि हे हमारे प्रभु जब हम पहली बार अन्न मोर लेने को आये थे तब हमने सराय में पहुच कर अपने बोरों को खोला तो क्या देखा कि एक एक जन का पूरा पूरा रुपया उसके बोरे के मुह पर रखा है इसलिए हम उसको अपने साथ फिर ले आते हैं और दूसरा रुपया भी भोजन वस्तु मोर लेने के लिए लाए है हम नहीं जानते थे कि हमारा रुपया हमारे बोरों में किसने रख दिया था उसने कहा तुम्हारा कुशल हो डरो मत तुम्हारा परमेश्वर जो तुम्हारे पिता का भी परमेश्वर है उसीने तुमको तुम्हारे बोरों में धन दिया होगा तुम् उस चन ने उन मनुश्रों को युसुप के घर में ले जाकर जल दिया, तब उन्होंने अपने पाओं को धोया, फिर उसने उनके गधों के लिए चारा दिया, तब यह सुनकर कि आज हमको यही भोजन करना होगा, उन्होंने युसुप के आने के समय तक अर्थात दो पहर तक उस भेट को इकटा कर रखा, जब युसुप घर आया, तब वे उस भेट को जो उनके हाथ में थी, उसके सन्मुख घर में ले गए, और भूमी पर गिर कर उसको दंडवत किया, उसने उनका कुशल पूछा, और कहा, क्या तुम्हारा वह बुढ़ा पिता है, जिसकी तुमन अब तक जीवी थे, उन्होंने कहा, हाँ, तेरा दास हमारा पिता कुशल से है, और अब तक जीवी थे, तब उन्होंने सिर जुका कर फिर दंडवत किया, तब उसने आखें उठा कर और अपने सगे भाई बिन्यामिन को देख कर पूछा, क्या तुम्हारा वह चोटा भाई जिसकी चर्चा तुमने मुझसे की थी, यही है, फिर उसने कहा, मेरे पुत्र, परमिश्वर तुझ पर अनुग्रह करें, तब अपने भाई के स्निह से मन भराने के कारण, और यह सोचकर कि मैं कहां जाकर रो, युसुफ फूर्ती से अपनी कोठ्री में गया, और वहां रो पड़ा, फिर अपना मुहध होकर निकलाया, और अपने कोठ शांत करके कहा, भोजन परोशो, तब उन्होंने उसके लिए तो अलग और भाईयों के लिए भी अलग, और जो मिस्री उसके संग खाते थे, उनके लिए भी अलग भोजन परोशा, इसलिए कि मिस्री इब्रियो उसके सामने बड़े बड़े पहले और छोटे छोटे पीछे अपनी अवस्था के अनुसार क्रम से बैठाए गए। यह देखके वे विस्मित होकर एक दुसरी के ओर देखने लगे। तब यूसुप अपने सामने से भोजन वस्थुए उठा उठा के उनके पास भेजने लगा। और बिन्यमिन को अपने भायों से पचकुनी अधिक भोजन वस्थु मिली। और उन्होंने उसके संग मनमाना ख है प्याप यह